बहुत ही ज़्यादा मज़े के और extremely tasty Subway style white chocolate macadamia nut cookies. ये एक बहुत ही पॉपुलर cookie है और बहुत ज़्यादा मज़े का होता है, subway में मिलता है और अक्सर लोगों को बहुत पसंद होता है। तो ये घर पे बनाएंगे और बिल्कुल ये वैसा ही बनेगा जैसे आपको subway पे मिलता है। So let's start. इन cookies को बनाने के लिए हमें ये तमाम चीज़ें चाहिए होंगी, जिसमें है मैदा, चॉकलेट चंक्स ले लिए हैं यहाँ white चॉकलेट के और इसको डिफरेंट तरीके से कट कर लिया है। कुछ बड़े चंक्स हैं और कुछ छोटे हैं, तो इसमें बहुत ही अच्छा टेक्सचर आता है इस चीज़ का। इसके अलावा इसमें शामिल होगा ब्राउन शुगर और यहाँ ले लिया है एक अंडा और एक अंडे की जर्दी, ये भी इसमें शामिल होगा। इसका मेन इंग्रेडिएंट है butter, तो यहाँ butter ले लिया है और साथ में इसमें शामिल होंगे macadamia नट्स। तो यहाँ 100 ग्राम macadamia नट्स ले लिए हैं। सॉल्ट है इसके अंदर, सॉल्ट अगर आपको सी सॉल्ट ना पसंद हो तो नॉर्मल सॉल्ट भी डाल सकते हैं और सोडा बाइकार्बोनेट है, साथ ही वनीला एसेंस भी होगा जो इसके अंदर शामिल होगा। So let's start. एक पैन को अच्छी तरीके से गर्म कर लेंगे, ये इसकी ट्रिक है। आपने पैन को जितना अच्छा गर्म करेंगे उतनी जल्दी आपका जो है butter मेल्ट होगा और प्रोसेस बहुत ज़्यादा स्पीड अप हो जाएगा। जब एक दफ़ा आपका पैन गर्म हो गया तो उसको आपने लो फ्लेम पे कर देना है और butter डाल देना है। Butter अब मेल्ट होना शुरू हो गया है, तो ये प्रोसेस लेगा तकरीबन 8 से 10 मिनट्स। अगर आप देखेंगे तो हल्के हल्के butter जो है उसके अंदर इस तरह बबल्स बनना शुरू हो जाएंगे, butter मेल्ट हो रहा होगा और उसके अंदर आप देख रहे हैं झाग आना शुरू हो गए। हल्के हल्के एक गोल्डन सा थिक लिक्विड होगा जो सेटल करना शुरू हो जाएगा on the bottom of the pan और इसका मतलब ये कि butter अब आपका रेडी हो चुका है। Butter मेल्ट हुआ है तो एक गोल्ड क्लियर लिक्विड है जो यहाँ मिल चुका है। इसको अब मैंने एक बोल में निकाल के रख लिया है। इन cookies को बनाने के लिए सिर्फ दो ही चीज़ें चाहिए होंगी, एक अच्छा हैंड whisk और एक spatula, और बहुत ही आसानी से बन जाते हैं। सब चीज़ों को मिक्स करना है, कंबाइन करना है और फिर हम cookies को शेप करेंगे और इनको फिर bake होने के लिए रख देंगे। जब एक दफ़ा butter ठंडा हो जाए तो उसमें ब्राउन शुगर डालेंगे, वनीला एसेंस डालेंगे और इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। साथ ही इसमें शामिल कर देंगे अंडे और अंडों को भी अच्छी तरह से मिक्स करके बीट कर लेंगे। अब अच्छी तरीके से अंडे बीट हो चुके हैं, एक बहुत अच्छा सा वेट ingredients का हमारा mixture रेडी हो चुका है। तो अब एक सेपरेट बोल में हमने ऑल पर्पस फ्लावर लिया, इसके अंदर शामिल कर दिया है सी सॉल्ट और साथ ही शामिल कर दिया है सोडा बाइकार्बोनेट। इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। वेट ingredients के batter में हम शामिल कर देंगे ड्राई ingredients और इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे ताकि हर चीज़ बहुत अच्छी तरीके से कंबाइन हो जाए।
लास्टली इसमें शामिल कर देंगे macadamia नट्स और white चॉकलेट के चंक्स। इसको अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे बैटर में ताकि एक बहुत ही स्मूथ और रिच बैटर बन जाए। cookie डो का बैटर रेडी है। इसको आप फ्रिज में रखेंगे एटलीस्ट वन आवर के लिए ताकि अच्छी तरीके से ये चिल हो जाए और cookies को शेप करने में हमें आसानी हो। यहाँ cookie डो बहुत अच्छी तरीके से चिल हो चुकी है और अब बिल्कुल भी स्टिकी नहीं है, तो इसकी अब हम बॉल्स बना लेंगे। मैं यहाँ 50 ग्राम की बॉल्स बना रही हूँ। अगर आपके पास डिजिटल स्केल ना हो तो फिर आप कोई भी चीज़ यूज़ कर सकते हैं, आइसक्रीम का स्कूप यूज़ कर सकते हैं या कोई स्पून यूज़ कर सकते हैं ताकि बिल्कुल एक ही हमवज़न cookies जो हैं बन सकें। cookie की बॉल्स रेडी हैं। इसके ऊपर अब हम एक एडिशनल स्टेप करेंगे जिसमें हम डालेंगे चॉकलेट चंक्स जो थोड़े से पहले बचा लिए थे, वो अब ऊपर से टॉप अप करेंगे तो ये बहुत ही अच्छा इसमें जो है ना लुक आता है cookies का। अब इन cookies को मज़ीद एक घंटे के लिए फ्रिज में रखेंगे या एटलीस्ट थर्टी मिनट्स हम फ्रीज़ करेंगे ताकि ये अपना शेप मेंटेन कर सकें। cookies बेक करते हुए एक चीज़ का ख्याल रखना है कि cookies के दरमियान अच्छा खासा गैप हो, क्योंकि cookies जब बेक होते हैं तो स्प्रेड करते हैं। अगर गैप नहीं होगा तो cookies आपस में स्टिक कर जाएंगे और उनमें बहुत कम स्पेस होगा। जैसा आप देख सकते हैं पहला cookie जो है वो अच्छा खासा जो है वो स्टिक हो चुका है। ये cookies बहुत जल्दी बन जाते हैं तो इनको सिर्फ मैंने बेक किया था सेवन टू नाइन मिनट्स तक, जब तक इनके एजेस जो हैं वो गोल्डन ब्राउन हो गए थे। बस फिर इनको फ़ौरन निकाल लिया था और इनको रूम टेम्परेचर पे ठंडा होने के लिए छोड़ दिया है। cookies जब आप अवन से निकालें और इनको आप एक जगह रखें ठंडा होने के लिए तो उसको टच ना करें क्योंकि ये बहुत ज़्यादा ब्रिटल होते हैं, फ़ौरन टूट जाते हैं। cookies अभी भी थोड़े बहुत गर्म हैं तो अब मैं इनको शेप आउट कर रही हूँ। अक्सर ये होता है कि cookies जो हैं अजीब से शेप के होते हैं, तो उनको अगर आप चाहें जब वो बेक हो जाएं तो किसी भी cookie कटर से उसकी एजेस को आप सही कर सकते हैं। मेरे पास यहाँ cookie कटर नहीं था तो फिर मैंने जो है एक ग्लास ले लिया जो रफली उसी साइज़ का था जिस साइज़ की cookies है और उसको अच्छी तरीके से शेप आउट कर लिया है।
इन cookie डो बॉल्स को आप बनाकर फ्रीज़ भी कर सकते हैं। फॉर अप टू थ्री मंथ्स ये बिल्कुल सही रहते हैं फ्रीज़र में, किसी भी बैग में इनको डाल लीजिए। तो मैंने यहाँ एक ज़िप लॉक बैग लिया था, इसमें इन cookies को डाल दिया था और इनको फिर इस तरह स्टोर कर लिया है। जब भी चाहें आप इनको निकालें, जितने मर्ज़ी आपने खाने हैं उतने आप जो है बेक कर लें और इसको इसी तरह आपने जो है रूम टेम्परेचर पे छोड़ देना है कूल डाउन होने के लिए, ताकि cookies बिल्कुल ना टूटें। एक दफ़ा ठंडे हो जाएँ तो फिर आप इसको किसी भी जार में भी स्टोर कर सकते हैं, वरना उसी वक्त आप इसको सर्व कर सकते हैं इमीडिएटली। बहुत ज़्यादा मज़े की Subway style copycat recipe है ये। White chocolate macadamia nut cookies ready हैं।